हाँ तो Sugar free.
अच्छा तो जूट जूट के पैकेट है कि sugar free?
Sugar free.
तो शुगर फ्री में तो अस्सी को तो बहुत निकले फिर तो।
शुगर फ्री जूट तो हमारे यहाँ कोई बत्ती ना है।
अस्सी बहुत ज़्यादा पहले तो ज़्यादा लेकर आया मैं।
कितने के निकले उससे पहले?
साढ़ा परो रे तो नब्बे सौ को नब्बे सौ को लेकर आता हूँ।
जैसा पड़ा था नब्बे सौ का लेकर आया मैं।
अच्छा
सौ तो कम ना पड़े हो।
हाँ।
मतलब चिप्सोना वैरायटी।
हाँ।
जी चिप्स नहीं होते हैं खेत में।
अरे ये तो पहली बार मैं सुन चिप्सोना।
देख लो ना फूल आया हुआ जाम
फूल।
देख लो लाल है।
बरकरार।
ना वो तो चिप्सोना तो मुझे दिख रहा है लेकिन इतनी की पैदावार अभी हम देखेंगे चेक करेंगे।
दोबारा झोरा।
लवकार वैरायटी भी है यहाँ। चलो लवकार और देख लें कहाँ है ये?
आ जा आ जा।
चलो भैया लवकार वैरायटी और देख लें पहली बार देख रहे हैं ये लंबी चाल का होगा लवकार।
हाँ हाँ सूर्यराम बिकता है।
हाँ ये लंबी चलेगा
अच्छा सूर्यराम बिक जावे। Real farmer education चैनल में आपका स्वागत है और यहाँ पे मैं जानकारी करूँगा काफ़ी किसान भाई हमारे साथ में है यहाँ पे। तो राम राम ताऊ जी।
राम राम भैया जी।
तो कौन सा गाँव है ये?
कटेलिया।
कटेलिया गाँव।
हाँ जी।
ये कहाँ पड़ता है ये?
ये सासनी ब्लॉक में।
सासनी ब्लॉक में। तो यहाँ पे आलू जो है कौन कौन सी वैरायटी है ये?
ये टी सेवन है।
टी सेवन आलू आपका।
हाँ जी।
और ये बराबर में?
चिप्सोना।
अच्छा तो यही ज़्यादा होता है यहाँ पे?
हाँ ये ज़्यादा होता है।
तीस
हाइब्रिड होता है या नहीं?
हाँ हाईवेट होता है। चिप्सोना टी सेवन ही ज़्यादा होता है।
हाइब्रिड कम करते हैं। तो क्षेत्रफल के बारे में बताओ क्षेत्रफल अब के इस बार क्या कितना है यहाँ पे? ज़्यादा है कि कम है?
क्षेत्र मतलब पिछले साल ज़्यादा है।
इस साल से ज़्यादा है। कितने परसेंट ज़्यादा होगा?
बीस परसेंट ज़्यादा है।
बीस परसेंट
अच्छा अच्छा। तो यहाँ पे गेहूँ भी काफ़ी होता है आलू कितने परसेंट होता है ज़मीन में?
हाँ गेहूँ भी होता है। हाँ हाँ सत्तर परसेंट पैंसठ।
मान लो सत्तर परसेंट साठ सत्तर हाँ।
साठ परसेंट आलू और चालीस परसेंट गेहूँ या सरसों।
हाँ जी।
अच्छा तो लगभग ये बताओ कि जैसे मान लो पिछले साल के अपेक्षा क्षेत्रफल बीस परसेंट ज़्यादा बता रहे हो तो कौन सी वैरायटी ज़्यादा बढ़ी है?
हाँ जी हाँ जी। ये चिप्सोना और टी सेवन यही ज़्यादा बड़े हैं।
मतलब चिप्सोना या टी सेवन?
हाँ हाँ जी।
चलो ये तो ब्रांड वैरायटी है। और जैसे हाइब्रिड लोग करते हैं।
ना हाईवेट नहीं बढ़ी चिप्सोना ज़्यादा बड़ा है।
अच्छा और हाइब्रिड कम हुआ है?
हाँ हाईवेट कम हुआ है।
अच्छा मतलब इस बार कम हो गया हाइब्रिड। तो ये कितने दिन का है तुम्हारा चिप्सोना?
ये तिरसठ दिन का।
और मतलब टी सेवन तिरसठ दिन का
मारे वो।
हाँ जी और चिप चिप्सोना सड़सठ दिन का है।
और
हाँ सर तीन चार
सड़सठ दिन का।
हाँ जी
दिन के अंतर थे
अच्छा अच्छा अच्छा। तो पहले हम एक पौधा देखेंगे और उससे पहले एक बात बताओ कि जैसे अभी यहाँ पे जो आलू के खेत हैं और जैसे रोग वोग की संभावना जैसे लगनी चाहिए सत्तर दिन पे तो ऐसे कुछ नज़र आ रही है इस बार?
हाँ जी हाँ जी। ना ना रो, रोक कोई नहीं अभी।
ना ना ना।
अभी तो कोई रोग ना ना।
ना जी।
और जैसे हम पिछली बार की बात करें जैसे 2000 हम बाईस तेईस की बात करें तो पिछली बार इस समय रोग था खेती में?
ना पिछले साल कम
ना पिछली बार भी रोक नहीं था।
अच्छा आपके में पिछली बार नहीं आया था।
ना।
तो पैदावार क्या आई थी पिछली बार आपकी?
पिछले साल आई है पचास की टी सेवन की।
पचास की टी सेवन की और इसकी चिप्सोना की?
चिप्सोना की आई है अस्सी इसकी।
अस्सी?
हाँ जी।
तो इस उसी खेत में है ये?
हाँ हाँ ये उसी खेत में।
चलो तो अभी मैं देखेंगे कि चिप्सोना पहली बार अस्सी की सुनना हूँ।
हाँ जी अस्सी की।
बिल्कुल कंप्लीट लेकर आओ है।
अगर चिप्स हैं?
कंप्लीट कंप्लीट बोरा सिम के।
कंप्लीट लेकर आओ है।
रुको ये क्या बता रहे हैं? क्या कह रहे हो?
कंप्लीट लेकर आओ बिल्कुल।
अस,
और खुद है जब आ जी हो।
बोर हाँ बोरा सिम के।
अच्छा
हाँ।
हाँ जब वीडियो बनाई जब अच्छी
मतलब अस्सी दिनों का कंप्लीट निकलो है।
हाँ
हाँ।
अच्छा
पिछले पको है अस्सी बोरा बीघा लेकर आया मैं। हाँ तो Sugar free.
अच्छा तो जूट जूट के पैकेट है कि sugar free?
Sugar free.
तो शुगर फ्री में तो अस्सी को तो बहुत निकले फिर तो।
शुगर फ्री जूट तो हमारे यहाँ कोई बत्ती ना है।
अस्सी बहुत ज़्यादा पहले तो ज़्यादा लेकर आया मैं।
कितने के निकले उससे पहले?
साढ़ा परो रे तो नब्बे सौ को नब्बे सौ को लेकर आता हूँ।
जैसा पड़ा था नब्बे सौ का लेकर आया मैं।
अच्छा
सौ तो कम ना पड़े हो।
हाँ।
मतलब चिप्सोना वैरायटी।
हाँ।
जी चिप्स नहीं होते हैं खेत में।
अरे ये तो पहली बार मैं सुन चिप्सोना।
देख लो ना फूल आया हुआ जाम
फूल।
देख लो लाल है।
बरकरार।
ना वो तो चिप्सोना तो मुझे दिख रहा है लेकिन इतनी की पैदावार अभी हम देखेंगे चेक करेंगे।
दोबारा झोरा उखारे दिखाऊँ?
तो है?
हाँ।
दोबारा झोरा उखारे दिखाऊँ?
हाँ भैया हाँ।
हाँ बिल्कुल अभी दिखा दियो। सबसे पहले एक टी सेवन को एक पौधा और दिखा दो। इसकी पैदावार कितनी रहती है लास्ट?
आओ।
जाके पचपन साठ तक आया था।
आ जावे। अच्छा पिछली बार पचास की निकली जावे।
हाँ ये धान के खेत में।
चलो दिखाइए भैया दिखाइए एक पौधा दिखाओ। पहले टी सेवन को दिखाओ।
तो अस्सी तो ये तो जो रिकॉर्ड तोड़ दो पूरे अलीगढ़ में।
हाँ।
पूरा पूरा सब।
अस्सी की तो बहुत है, लोग हाईब्रिड ही छूट जाएँगे।
जा खेता तो पूरा ताज़ा करता है।
पूरा पौधे उखाड़ लिए। वैसे रोग तो ना है, हरा चल रहा पौधा बढ़िया एकदम।
ना ना कोई कोई
समार गए छूट जा।
दिखाओ दिखाओ।
छूटे नहीं यार गिर गए।
बस जी
हाथ में पकड़ी हो।
ये तो गिर गए।
उठाओ उठाओ।
नीचे ना हो नीचे ना हो। जो नीचे ना जाओ।
उठा ले उठा ले, इन दोनों आलू ने उठा लो, यही है बस यही है। पास में ही रहे मैं जाके।
अब साग बढ़िया चल रहा है।
ये दो दो आलू के हैं तो लगभग कितने आलू टोटल गिनी हो ये?
हम्म हम्म। ऐसा दूसरे में तो वो पेड़ कछु रह गए।
हाँ तो गिनी हो कितने हैं टोटल आलू?
दो चार छः आठ नौ दस हैं।
दस आलू हैं ये।
हाँ बारह।
तो लगभग दो हैं तो पाँच छः मान ले एक पे।
हाँ हाँ।
तो एक बार बताओ, जैसे पाँच छः अगर टी सेवन के एक पौधा पे हैं और ये सब बड़े हो जाए तो कितनी पैदावार माननी हो?
मान लो चालीस बयालीस की।
चालीस चालीस
चालीस बयालीस की। और ताऊ अब एक बार बताओ, जैसे अभी हमने पौधा उखाड़ा, इस हिसाब से कितनी पैदावार माननी हो?
चालीस प्लस है।
या चालीस प्लस रहेगी।
चालीस प्लस। तो चालीस और पचास के बीच में रहेगी तो
बीच में रहेगी।
हाँ।
पिछले साल से तो फिर कम रहेगी।
हाँ पैदावार कम डाउन रहेगी।
तो मतलब पैदावार कम का कारण क्या लग रहा है तुम्हें इसमें?
पिछाए लगो के पिछले साल ते।
कछु ट्यूबर की संख्या में अंतर है क्या?
ट्यूबर की संख्या कछु पिछाए लगो के। सात आठ दिन हाँ।
अच्छा अच्छा। सात आठ दिन पिछाया हुआ ये।
हाँ हाँ हाँ।
तो ये कब तक लग जाना चाहिए?
जी लग जाना चाहिए
जे दस बारह तारीख तक अक्टूबर तक।
पंद्रह अक्टूबर तक लग जाना चाहिए।
लास्ट।
है?
पंद्रह अक्टूबर।
पंद्रह अक्टूबर तक।
पंद्रह अक्टूबर तक लग जाना चाहिए।
हाँ ये टी सेवन जो है।
अच्छा अच्छा।
ये ये एक हफ़्ता लेट निकलता है।
मतलब बुआई में?
हाँ हाँ।
बुवाई उपज में लेट निकल रहा है और, और
अच्छा तो मतलब अगर ये पंद्रह अक्टूबर तक बो जाए तो इसकी पैदावार आप पचास से प्लस ले सकते हो।
हाँ हाँ।
हाँ पचास प्लस है।
तो ये तुम्हारा कब बोया गया था?
जी तेईस अक्टूबर को।
तेईस तारीख।
तेईस अक्टूबर को।
हाँ जी।
जय बारे में।
तो इस वजह से ये थोड़ी पैदावार डाउन मतलब जा सके।
हाँ हाँ जी हाँ
हाँ हाँ।
तो पिछली बार से अस्सी कट्टा वाला वो दिखाओ, चिप्सोना दिखाओ।
चलो चश्मा देखो।
चिप्सोना दिखाओ, चलो आगे।
चलो।
एक चश्मा देखो।
चलो भैया आप दिखाओ, चिप्सोना दिखाओ। अस्सी कट्टा पहले जो निकला इसमें, जबकि पिछली बार तो हमारे यहाँ पे पैदावार डाउन ही और पाले से आलू खत्म हो गए।
हाँ। कल सुबह मैंने उठा रहा हूँ पल्ला जिस जिस पाँच साल लेट आ रहा पल्ला अठारह आलू निकले एक पेड़ में।
दिखाओ भैया, चिप्सोना दिखाओ।
मैं ताज़ा करूँगा सुबह बोला चाचा कैसे देख वो देख।
दिखा भैया, या नीचे कर लो। देखो भैया, यहाँ पे इनको चिप्सोना है।
ले ये निकल
एक मिनट रुको। हाँ रुक जाओ रुक जाओ उन्हें वो सही कर रहे हैं, वो सही कर रहे हैं, वो दूसरे पौधा को ना आना चाहिए।
अंदर रुक जा। रुक जा रुक जा।
ये देखिए इसका ये टूट गया क्या ये आलू यहाँ बनो यहाँ पे?
ना ना टू टू टूट हुआ।
टूट गो।
कहाँ गो जाको टूटो वो? अच्छा अच्छा।
छोटा टूट
हाँ तो कोई बात ना, छोटो ही हो। निकाल लो निकाल लो आराम से।
ना ऊपर ले पेड़ के रह गए सही है।
निकालो।
एक ही पेड़ में।
एक ही पेड़ है यहाँ।
ये भैया देखो इनको चिप्सोना।
बैठा हाथ में।
ये देखो।
ज़्यादा मत तो ना।
ना और ना।
ये है भैया इनको चिप्सोना ये कितने हाथ में तुम्हारे?
चार।
चार। और दिखाइयो।
जब
ये सब मोटी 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 सी दिख रहे ज़्यादा।
मोटे मोटे सब मोटे।
ये हाँ ये सब मोटी है।
तो मतलब ये चिप्सोना पकड़ा है या क्या है ये खेत?
सब वेराइटी चिप्स वाला चिप्स वाला।
जब तक बहुत पकड़ते हैं।
अच्छा चिप्सोना के अलावा कोई ना करी।
ना ना ना।
तो ये देखो ये तो बस इतनी जगह है।
हाँ जी।
हम्म।
तो ये कितने टोटल टूबर?
चार पाँच छः सात आठ नौ
नीचे नीचे डालो जाए। ये गिर गए तुम्हारे ये चले गए तुम्हारे छः गए ये नीचे।
पाँच छः सात आठ नौ दस ग्यारह बारह तेरह चौदह पंद्रह एक
हाँ सात आठ नौ डालो। हम्म।
सोलह।
छोटो सोलह में।
सोलह ट्यूबर हैं यानी छोटे बड़े।
हाँ जी।
हम्म।
और दिखाइए जड़। भाई अब तो इसमें जड़ के लक्षण दिख रहे हैं। ये ट्यूबर बन ना पाए जड़ की वजह से कुछ।
हम्म।
हाँ और बड़ी पैदावार
दिखाइए आलू दिखाओ नीचे कहाँ दाब दे।
हाँ।
दिखाओ दिखाओ।
ये बारे निकली है करने है।
अगर सोलह और जो तुम्हें पहले पौधा उखाड़ का उसमें भी इतने निकल रहे हैं।
हाँ।
हाँ।
तो देखो साइज़ देखो भाई इसका साइज़ देखो ज़्यादातर ट्यूबर एक ही साइज़ के हैं।
हम्म।
लगभग बारह तेरह ट्यूबर तो एक ही साइज़ के हैं इसमें। साइज़ भी देखो।
ये पचहत्तर प्लस जाएगा पचहत्तर प्लस जाएगा
है? अच्छा अगर मतलब और इसमें रोग भी ना है कोई बढ़िया एकदम चल रहा है नीचे से ऊपर तक एकदम हरा है।
ना कोई कोई रोक
हाँ।
तो इसका मतलब ये है कि यहाँ पे चिप्सोना तो पकड़ है।
हम्म।
चिप्स बहुत बहन पकड़ है।
अच्छा तो ये सब मिट्टी गाढ़ है कैसी है?
दो मट मट्टी है।
दो मट है।
हम्म।
तो दो मट में पटक वो रहे इसकी। तो इसमें ये बताओ लागत क्या है? कोई देसी का डलता है क्या चक्कर है?
देसी खाद।
देसी खाद बढ़ रहा।
देसी खाद तो बहुत भाई।
इसमें हर साल।
हाँ
और मतलब असाड़ा भी रहता है क्या?
हाँ साड़ा।
हाँ साड़ी भी रहे।
असाड़ा भी रहता है देसी खाद भी पड़ पड़ और तुम्हारा टी सेवन?
हाँ हाँ ढेंचा ढेंचा भी वो, वो धान के में।
अच्छा और इसमें ढैंचा भी होता है बाद में?
हाँ इसमें ढेंचा भी
अगर कोई समझे कि हाइब्रिड है जो फूल देख ले यहाँ पे पहले।
अच्छा तो अरे तो फिर ना ना चिप्सो नहीं है दिख रहा है और ये भी चिप्सो नहीं है सब चिप्सो नहीं है हाईब्रिड ना है।
हाँ हाँ हाँ।
तो ये देखो भैया ये चिप्सो नहीं है चिप्सो नहीं का है।
देखो दे रहो और देखो। हम्म। हाँ।
तो इसमें देखो ये ताऊ जी बता रहे हैं इसमें देसी खाद भी डलता है असाड़ा भी रहता है उसके बाद इसमें ढेंचा भी होता है मतलब पूरी खेत में जान बनी रहती है।
हम्म।
हाँ जान।
हाँ आलू के में आलू कर देते हैं।
आलू के में आलू तो अस्सी का तो फिर तो निकलना मतलब अस्सी ना तो सत्तर का तो निकलना ही
हाँ।
ज्वार होते हैं ना
चाहिए।
हाँ
बिल्कुल गारंटी
जा रहे
ज्वार कर दे।
तो अस्सी को हो।
अच्छा अच्छा।
ज्वार कर देता है एक डेढ़ दो महीना की फ़सल है बस।
अच्छा अच्छा। ताऊ जी तुम भी करते हो आलू?
बात और।
ना मैं ना करती मैं तो नहीं
अच्छा अच्छा। तो एक बात बताओ एक जानकारी और दो जैसे कि अभी जैसे हम माहौल देख रहे हैं तो किसानों पिछली बार तो कुछ मिला ना तो लगभग किसानों का आलू कितने रुपए बिकना चाहिए आप अपने अनुभव के हिसाब से बताओ जो उन्हें लागत मिले।
हाँ जी। ना ना जी। आ, आ, लागत मिलनी चाहिए कम से बारह रुपये बारह सौ रुपये की पैकेट आएगी जब तो एवरेज बनता है किसान का।
मतलब
कुंटल में।
कुंटल में।
कुंटल में बारह सौ रुपये कुंटल बिकना चाहिए यानी चिप्सन आलू के और सभी वैरायटी।
हाँ हाँ।
सभी वैरायटी
सभी चिप्स वाला तो सात सौ रुपये होना चाहिए।
अच्छा सात सौ रुपये पैकेट।
सात सौ रुपये पैकेट।
चौदह सौ रुपये कुंटल।
तब किस
चौदह पंद्रह रुपये किलो।
अच्छा अच्छा।
हाँ हाँ।
तब मतलब किसान को थोड़ा मिलता है
जब जब जब
जब मिलेगा।
क्योंकि आप देख रहे हो पूरी साल खाली छोड़ना पड़ा है।
चार सौ रुपये की तो लाग ही लागे।
चार सौ रुपये पैकेट की लगाया जाता है।
अच्छा अब जैसे आपने ये पूरी साल असाड़ा छोड़ा तो लागत ज़्यादा आएगी।
चार सौ साढ़े चार सौ की तो लाग ही लागे। हाँ।
हाँ जी हाँ हाँ जी।
भाई पूरी साल का एवरेज निकलेगा इसी में से।
हम्म हम्म।
किसानों क्या है फिर तो?
हाँ।
तो अपने अनुभव के हिसाब से बता रहे हो बारह सौ रुपये कुंटल किसान को लागत होनी चाहिए।
हाँ सैंतीस सतानवे बारह सौ चिप्सोना से जे टी सेवन पंद्रह चौदह रुपये किलो होना चाहिए।
अच्छा। तो एक बार बताओ लगभग अभी कितने आ, मतलब हज़ार रुपये बीघे की लागत आई है अभी तक?
इसमें मान लो आलू के लगा के चौदह पंद्रह।
आ जाती है लास्ट तक? जैसे दस हज़ार बीस हज़ार पंद्रह हज़ार कितने रुपए बीघा?
चौदह पंद्रह हज़ार रुपये भी आएगी।
बीघा।
हाँ।
और बाकी अलग है।
बाकी अलग।
हाँ बाकी लगे।
बाकी से कोई मतलब ना इसमें।
बाकी तो आठ हज़ार रुपये भी आ गया।
नहीं नहीं नहीं।
अच्छा वो लगा दें तो फिर इसमें तेईस चौबीस हज़ार रुपये बीघा पहुँच जाएगा खेत।
फिर तो ज़्यादा जाएगा।
हाँ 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 हाँ।
बाकी लगाई दी तो कुछ ना। बाकी तो आठ नहीं हो।
है कितने की है बाकी यहाँ?
आठ हज़ार रुपये भी
आठ हज़ार रुपये बीघा बाकी है।
हाँ
अच्छा आठ से बारह। तो इसका मतलब ये है कि लगभग बीस लाख रुपए बीस हज़ार रुपये बीघे की लाग है किसान की।
लगा है।
हाँ हाँ
तो इस हिसाब से आपका लगभग बारह सौ रुपये कुंटल बिकना चाहिए।
हाँ हाँ।
तो ये सभी जो आलू है यहाँ पे व्यापारी भी आते हैं कि कोल्ड में जाता है?
नहीं कोल्ड में जाएगा सर।
नहीं कुल।
अच्छा अगर जैसे कोई व्यापारी आए तो?
दे देंगे?
बेच देंगे।
अच्छा अच्छा।
हाँ।
अगर व्यापारी आए तो व्यापारी को भी दे दे दोगे लेकिन आते नहीं है यहाँ।
हाँ हाँ। नहीं नहीं
नहीं आते नहीं।
अच्छा आए तो दे दोगे।
हाँ जी।
हाँ।
जैसे टी सेवन आलू है वो।
टी टी सेवन को भी दे देंगे।
अच्छा टी सेवन और कौन कौन सी वैरायटी होती है?
टी सेवन सैंतीस सतानवे चिप्सोना तीन सौ दो हाइब्रिड सूर्या नहीं है इस टाइम नहीं है।
हाँ हाँ। और सूर्या? सूर्या नहीं होता है। अच्छा अच्छा।
लब लबकार है बड़े ताऊ को हम दिखा था।
लवकार लवकार वैरायटी भी है यहाँ?
हाँ जी। हाँ हाँ हाँ।
चलो लवकार और देख लें कहाँ है ये?
आ जा आ जा।
चलो भैया लवकार वैरायटी और देख लें पहली बार देख रहे हैं यहाँ पे लवकार वैरायटी।
अरे मेरी लवकार
हाइब्रिड में ही आवे लवकार किसमें?
हाईवे हाईवे में लबकार
अच्छा हाइब्रिड में। तो किसान भैया चलिए लवकार यहाँ पे देख रहे हैं। लवकार वो वैरायटी सामने है। यहाँ पे हम आ चुके हैं। कौन सी है यही है?
हाँ जी यही है लबकार
अच्छा पत्ते तो काफ़ी चौड़े से लग रहे हैं।
हाँ जी।
ये देखो भैया इसके पत्ते देखो। ये लवकार वैरायटी है हाइब्रिड में। दिखाइए दिखाओ एक पौधा दिखाओ इसमें। देखें कैसा आलू है। नीचे से इसमें भी यही वाला लोग रोग आ रहा है ये
हाँ
हम्म।
जो सूर्या में आवे ज़्यादातर।
ना ये खाते जा तो
ना खाते ना ये मतलब चल रहा है ये ज़्यादातर।
एक आलू का।
ये तो लंबी लंबी चाल का है।
हाँ।
सूर्या कैसा लग रहा है ये?
ना।
ये हम कहाँ लेकर हाईवे में।
अरे हम नीचे।
नीचे निकले वो आलू। एक वो गया वो छोटा।
तब कटवा दे तो बढ़िया।
ये देखो।
स्पॉट आ रही
स्पोर्ट थोड़ा देखो पानी नमी सी है ना ऐसे वैसे स्पोर्ट आ जावे जंग सी आ जावे।
ये इतना ही है।
तो ये है मतलब लवकार।
हाँ जी।
तो ये देखो भैया
साठ दिन का है।
एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ।
हम्म।
तो ये बताओ ये लंबी चाल का होगा लवकार?
हाँ हाँ सूर्यराम भी है।
हाँ ये लंबी चलेगा
अच्छा सूर्यराम बिक जावे।
हाँ हाँ।
अच्छा अच्छा इसकी पैदावार क्या है जैसे इसकी?
<coughs> अब बीज बनाएँगे पता चला कितना हुए।
है ताऊ जी पैदावार क्या रहती है वैसे इसकी?
पैदा बजाय अस्सी नब्बे की बताते हैं।
हम्म।
अरे अस्सी नब्बे तो खन्ना निकले कोई।
ना लिख रहे हो ये?
अच्छा
हाँ अभी तो बीज तैयार है ना ये।
तो बीज में तो ये फिर बहुत बड़ा हो गया।
हाँ बहुत ओवर जा रहा है। पिछले साल साठ दिन का।
कितने दिन का हो गया ये? साठ दिन का फिर तो ये मतलब बहुत मतलब
हाँ जी ग्वालियर से लाए जब दो दो बोरा मिले वहाँ से।
ग्वालियर थे।
हाँ।
तो फिर तो ये मतलब साठ दिन के हिसाब से तो मतलब शायद सही है, बहुत बढ़िया है।
हाँ।
हम्म।
ये देखो, तो लगभग और नौ आलू है सूर्या से भी ज़्यादा है मतलब आलू सूर्या में इतने अब के कहाँ पड़ रहे हैं?
हाँ हाँ नौ, नौ आलू है।
हैं?
हाँ।
जमा बीज में पचासी एवरेज है देखो।
हम्म पचास।
पचास के लमसम हाँ बीज में दे देगो और दो चार दिन और रुक के। तो एक बार बताओ फिर ये लवकार कितने बीघा लगाया हो?
जो है चार बीघा का।
चार भी है।
चार बीघा।
हाँ
अच्छा तो चार और पत्ते भी देखिए पौधा देखिए पौधा पकड़िए। ये देखो भैया पौधा भी इसका मज़बूत है एकदम आ, मतलब बढ़िया पत्ते हैं चौड़े पत्ते। बढ़िया चल रहा है। ठीक है तो ये लवकार वेराइटी हाईब्रिड में ना ये सूर्या में बिक जावे।
सूर्या में कहेंगे हाँ सेम सूर्य
हाँ वैसे बिल्कुल सेम सूर्या लग रहा है ये तो। अच्छा चाल मतलब इसकी काट कैसी है पीली है कैसी?
पीली है पीली।
पीली काट है। अच्छा अच्छा सूर्या की भी पीली हुए।
हाँ
तो ठीक है तो है। ठीक है तो भाई साहब ताऊ राम राम।
ठीक। राम राम।
तो किसान भाइयों वीडियो देखने के लिए आपका धन्यवाद। और मैं आपको दिखा रहा हूँ यहाँ पे बहुत बड़े क्षेत्र में मतलब आलू है और यहाँ पे ज़्यादातर यही वैरायटी है सूर्या चिप्सोना और मतलब अच्छी वैरायटी है हाइब्रिड कम होता है यहाँ पे।
काम ले जाना।
तो वीडियो देखने धन्यवाद मैं विकास गौड़ नमस्कार।